Hello students, this is CA Yashoda Sharma from My Future Academy. Previous video में हमने फिक्टिशियस एसेट्स तक के टर्मिनोलॉजीज कंप्लीट की थी। उसमें एक चीज़ था जो मैंने एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस के बारे में बोला था कि आपको ट्राई करना कि क्या होता है एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस। तो आज मैं बताऊंगी कि क्यों, क्यों एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस एक फिक्टिशियस एसेट्स है। फिक्टिशियस एसेट्स का मतलब जो एक्चुअल में एसेट नहीं होते, लेकिन हम उसको हमारे बेनिफिट के लिए एसेट बना देते हैं, राइट। तो यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं कि हमारा बिजनेस स्टार्ट हुआ, अभी फर्स्ट ईयर है हमारे बिजनेस का, और इसमें हमने इतना सारा एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस किया। एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस से क्या होता है, लोग हमारे प्रोडक्ट को परचेज करते हैं, राइट। तो हमने इतना एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस किया कि उसका फ़ायदा मेरे को सेकेंड ईयर में भी मिलेगा, थर्ड ईयर में भी मिलेगा, फोर्थ ईयर में भी मिलेगा। तो यानी कि यहाँ पे मैंने चार साल का पेमेंट एक ही साल में कर दिया। मैंने इतना एडवर्टीजमेंट फर्स्ट ईयर में किया कि उसका फ़ायदा second year, third year, fourth year चारों साल मिलेगा। यानी कि इन तीन साल का पेमेंट मैंने एडवांस में कर दिया। पेमेंट करना था सेकेंड ईयर में, लेकिन वो एडवर्टीजमेंट मैंने अभी कर दिया। एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस करना चाहिए था थर्ड में, लेकिन वो एडवर्टीजमेंट मैंने फर्स्ट ईयर में ही कर दिया, पेमेंट अभी कर दिया। तो एक तरीके से ये मेरे लिए एसेट हुआ। क्यों? क्योंकि जो मेरे को पेमेंट फ्यूचर में करना है वो मैंने अभी कर दिया। ऐसे पेमेंट्स को बोलते हैं प्रीपेड। अगर मेरे को किसी का पेमेंट करना बाकी होता है, जैसे क्रेडिटर, तो वो हमारे लिए लायबिलिटी होती है। वैसे ही अगर मैं कोई पेमेंट पहले ही कर देती हूँ, वो एक्सपेंस, वो खर्चा होने से पहले ही मैं अगर कोई पेमेंट कर देती हूँ, तो उसको बोलते हैं प्रीपेड एक्सपेंस। प्री मतलब पहले, पेड मतलब खर्चा। तो मैंने पहले ही कोई खर्चे को पे कर दिया, तो वो मेरे लिए क्या हो जाएगा, एसेट। तो एक तरीके से अगर मैं मानूं तो मेरे पास कोई फिजिकल एसेट मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं इसको एक तरीके से एसेट मान रही हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने खर्चा पहले ही इनकर कर दिया। इसलिए एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस को फिक्टिशियस एसेट्स कहा जाता है, क्योंकि एक्चुअल में वो हमें ऐसा दिखता नहीं कि वो कोई एसेट है, लेकिन फिर भी हम उसको ऐसा मानते हैं कि वो हमारे लिए एसेट है, क्योंकि हमने एक खर्चा पहले ही उसका पेमेंट कर दिया, राइट। सो अब coming to next today's topic, receipt. Receipt का मतलब होता है हम हमारे जो भी बिजनेस ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, हमने जो भी खर्चा किया या हमने जो भी सेल किया, बेसिकली सेल, हम जब सेल करते हैं तो हमें उसके सामने पैसे मिलते हैं, रिसीव। तो उस रिसीव्ड को यहाँ पे नाम दे दिया रिसीट, राइट। हमने कोई भी सेल किया, कुछ भी सेल करते हैं, उसके सामने हमें पैसा मिलेगा, उस पैसे मिलने को क्या कहा जाता है, रिसीट। और ये जो रिसीट है वो दो तरीके की रिसीट हो सकती है।
Revenue receipt and capital receipt, जैसा कि यहाँ पे लिखा है, जो रिसीट है वो दो तरीके की होती है, revenue receipt and capital receipt. दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में डिफरेंस है रेगुलर, रेगुलर और नॉन रेगुलर का। ऐसी रिसीव, ऐसे मनी जो हमें रेगुलर बेसिस पे मिलते हैं उसको बोला जाता है रेवेन्यू रिसीट। वापस ऐसे ट्रांजैक्शन से, ऐसे ट्रांजैक्शंस से जिनसे हमें रेगुलर बेसिस पे मनी मिलता है उनको बोलते हैं रेवेन्यू रिसीट। वर्ड देख लो, आर आर, रेगुलर और रेवेन्यू दोनों स्टार्ट होते हैं आर से। तो ऐसी रिसीट जो भी हमें रेगुलर बेसिस पे मिलेगी वो हो गई हमारी रेवेन्यू रिसीट। एग्जाम्पल, जो हमें रेंट, हमने सपोज हमारा घर, हमारा जो शॉप है हमने किसी को रेंट पे दे रखा है, तो हर महीने मुझे रेंट मिलेगा, राइट? तो वो मेरा हो गया रेवेन्यू रिसीट। मैं कोई सेल कर रही हूँ, मेरा जो भी प्रोडक्ट है, सपोज हम एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे पेंसिल का, तो मेरा पेंसिल का बिजनेस है, मैं डेली बेसिस पे पेंसिल बेच रही हूँ तो डेली बेसिस पे मुझे पैसे मिल रहे हैं, तो सेल ऑफ पेंसिल भी क्या हो गई मेरी रेवेन्यू रिसीट। कमीशन, अगर मेरे को कोई चीज़ पे कमीशन मिल रहा है तो वो भी मेरे को रेगुलरली मिलेगा, तो कमीशन भी मेरा क्या हो गया रेवेन्यू रिसीट। तो ऐसी इनकम जो मेरे को रेगुलर बेसिस पे मिलती है वो हो गई रेवेन्यू रिसीट। बचा क्या, नॉन रेगुलर। ऐसी इनकम जो मेरे को नॉन रेगुलर बेसिस पे मिलेगी, जो बहुत कम मिलती है, ऐसे साल में एक बार या दो बार इस तरीके से मिलती है, रेगुलर बेसिस पे नहीं मिलती, उसको बोलते हैं कैपिटल रिसीट। एग्जाम्पल, मेरा कोई एसेट है, एसेट मेरा ख़राब हो गया, राइट, तो मैंने उस एसेट को बेच दिया। मैं रोज़ रोज़ तो एसेट बेच के पैसे नहीं कमाऊंगी, है ना। पाँच साल पहले एक एसेट लिया था, वो ख़राब हो गया, मैंने उसको बेच दिया, तो हर पाँच साल मैंने एसेट नहीं बेचा है, लास्ट ईयर मैंने एक एसेट बेचा है, तो ये एसेट बेचना मेरे लिए रेगुलर नहीं है। इसको मेरा बैटरी का थोड़ा इशू है, तो इसको बोलते हैं रेवेन्यू कैपिटल रिसीट, राइट। सो इस तरीके की रिसीट जिससे हमें पैसे रेगुलर बेसिस पे नहीं मिलते वो हो गया कैपिटल रिसीट। तो आगे भी हम ध्यान रखेंगे, जहाँ पे अगर हमें, जैसे यहाँ पे रेवेन्यू रिसीट, कैपिटल रिसीट मिलने के लिए वर्ड यूज़ किया है रेवेन्यू और कैपिटल, वैसे ही जहाँ पर हम पेमेंट करेंगे वहाँ पर भी हम रेवेन्यू और कैपिटल वर्ड देखेंगे, तो वहाँ पे भी इनका मतलब यही होगा। रेवेन्यू अगर वर्ड यूज़ होता है रिसीट के सामने तो वो रेगुलरिटी के बेसिस पे होता है, नॉन रेगुलर के लिए वर्ड यूज़ किया जाता है कैपिटल। तो दो, दो चीज़ हो गई, revenue receipt and capital receipt. Next आ गया हमारा पेमेंट। जैसा हमने अभी रिसीट की बात की वैसे ही हम पेमेंट भी करेंगे। अगेन रेगुलर बेसिस पे अगर कुछ पेमेंट करते हैं तो उनको बोलते हैं रेगुलर एक्सपेंडिचर। पेमेंट, एक्सपेंसेस और एक्सपेंडिचर ये अलग-अलग एक दूसरे की जगह पे यूज़ किए जा सकते हैं। वापस पेमेंट, एक्सपेंसेस और एक्सपेंडिचर एक दूसरे की जगह पे यूज़ किए जा सकते हैं। इसीलिए देखो यहाँ पर सबसे पहले क्या लिखा है, पेमेंट, फिर क्या लिखा, एक्सपेंस की दो कैटेगरी बनाई, और वापस जब अंदर लिखने लगे तो यहाँ पे लिख दिया एक्सपेंडिचर। तो इस चीज़ से कंफ्यूज मत होना कि ऐसे अलग-अलग क्यों दिखा रहे हैं, इनका मतलब सिमिलर ही होता है। तो पेमेंट या एक्सपेंडिचर अगेन दो कैटे-, दो कैटेगरी में डिवाइडेड है, revenue expenditure and capital expenditure. ऐसे एक्सपेंडिचर जो ऐसे पेमेंट जो हम रेगुलर बेसिस पे करते हैं वो हमारे हो गए रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ऐसे एक्सपेंडिचर जो हम इरेगुलर बेसिस पे पे करते हैं वो हो गए हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के यहाँ पे एग्जांपल दिया है, wages, salary, telephone expenses, electricity, advertisement. Salary हमें हर महीने देनी होती है, हमें मतलब बिजनेस को, बिजनेस हर महीने सैलरी देगा, हर महीने वेजेस देगा, हर महीने इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करेगा, तो ये क्या हो गया, रेगुलर पेमेंट। कैपिटल एक्सपेंडिचर, अगर हमने एक मशीन खरीदी तो हम साल में या दो साल में या तीन साल में एक बार मशीन परचेज करते हैं या पाँच साल में, तो ये रेगुलर नहीं हुआ, हर महीने हम कुछ पेमेंट नहीं कर रहे, इसीलिए परचेज ऑफ मशीन हमारा क्या हो गया, कैपिटल एक्सपेंडिचर, राइट। तो यहाँ पे हमने रेवेन्यू देखा और पेमेंट देखा। रेवेन्यू में दो कैटेगरी है, सॉरी रिसीट देखा और पेमेंट देखा। रिसीट में दो कैटेगरी है, revenue receipt and capital receipt. Expenditure में दो कैटेगरी है, revenue expenditure and capital expenditure. Next 22 is deferred revenue expenditure. ऐसे एक्सपेंसेस जो हमारे फिक्टिशियस एसेट्स है उसको डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर भी कहा जाता है, राइट। सो बस इसमें हम इतना ही ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हमारा देखो, अब यहाँ पे इन लोगों ने फिर से एक्सपेंसेस एक्सप्लेन किया है, राइट। यहाँ पे पेमेंट था, यहाँ पे इन्होंने एक्सपेंस लिखा और इस एक्सपेंस को वापस से नीचे एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो कोई बात नहीं, खाली इतना ध्यान रखना, पेमेंट आए तो उसके अंदर ये लिखना है, एक्सपेंस आया तो उसके अंदर ये लिखना है, लेकिन दोनों का मतलब सिमिलर ही है, खाली डिफरेंस इतना है। अगर एक्सपेंसेस बेसिकली बोले तो एक्सपेंसेस ये होगा ऐसे खर्चे जो उस अकाउंटिंग ईयर के खर्चे हैं, ऐसे खर्चे जो उस साल के खर्चे हैं उसको बोला जाता है एक्सपेंस। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि क्या ऐसे खर्चे हो सकते हैं जो उस साल के नहीं हो? डेफिनेटली हमने अभी देखा था खर्चे दो टाइप के होते हैं, एक हो गया नॉर्मल एक्सपेंस और एक हो गया डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंस। एक्सपेंस का मतलब जो उस अकाउंटिंग ईयर का खर्चा है, उस अकाउंटिंग ईयर का खर्चा है उसको बोलते हैं एक्सपेंस।
और हमने ऐसे कुछ खर्चे कर दिए जो उस अकाउंटिंग ईयर के नहीं थे, उस साल के नहीं थे, फिर भी हमने पे कर दिया। जैसे एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस हमने अभी देखा कि इन तीनों साल का जो खर्चा था वो हमने पूरा का पूरा फर्स्ट ईयर में कर दिया, है ना। बेनिफिट हमें सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में मिलने वाला है, लेकिन हमने पूरा पेमेंट फर्स्ट ईयर में कर दिया। तो ये जो तीन साल का खर्चा है वो हमारे लिए क्या हो गया, डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। और जो फर्स्ट ईयर का खर्चा है वो हमारे लिए क्या होगा, एक्सपेंस। समझ में आया? तो एक्सपेंस और डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंस में यही डिफरेंस है। एक्सपेंस मतलब उस साल का खर्चा, डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंस मतलब आगे आने वाले साल का भी पहले ही खर्चा कर देना, उसको बोलते हैं डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। होप यहाँ तक का क्लियर है। नेक्स्ट हम देखते हैं रेवेन्यू। रेवेन्यू जैसे एक्सपेंस है वैसे ही वर्ड है रेवेन्यू। स्टूडेंट्स यहाँ पे एक चीज़ को फोकस करना, रिसीट, पेमेंट, एक्सपेंस, रेवेन्यू, ये चारों वैसे समझने के लिए सेम से लगते हैं, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है। जैसे रिसीट का मतलब क्या होता है, कोई भी पैसा मिलना, कोई भी तरीके से पैसे मिलने को बोलते हैं रिसीट, कोई भी तरीके से पैसे देने को बोलते हैं पेमेंट। ठीक है। रेवेन्यू का मतलब होता है जब हम हमारे बिजनेस से रिलेटेड कुछ चीज़ें बेचते हैं, उनसे जो पैसा मिलता है उसको बोलते हैं रेवेन्यू। यहाँ पे मैं रीड करूँगी, good and services are sold and provided to the customers respectively. हम हमारी गुड्स और सर्विसेज को सोल्ड करते हैं हमारे कस्टमर्स को, उनसे जो पैसा मिलेगा हम उसको बोलते हैं रेवेन्यू। वो रेवेन्यू कैश में भी हो सकता है और क्रेडिट में भी हो सकता है। कैश भी हो सकता है, क्रेडिट भी हो सकता है, right. Cash revenue, credit revenue. लेकिन रिसीट हमेशा क्या होगा, जब हमें कैश मिलता है तो हम उसको रिसीट बोलते हैं। फाइन। एक बार इन दोनों को वापस हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। एक तरफ रिसीट है, एक तरफ रेवेन्यू है। रिसीट मतलब हमें कैश मिला तो वो हो गया रिसीट। रेवेन्यू मतलब हमने कोई चीज़ बेची हमारी फर्म की, हमने कोई सर्विस प्रोवाइड की, उससे जो हमें इनकम आएगी उसको बोलते हैं रेवेन्यू। अब ऐसा भी हो सकता है कि हमने कैश में वो गुड्स बेचा हो या हमने क्रेडिट में बेचा हो। अगर हमें वहाँ पर कैश नहीं भी मिलता तो भी हम उसको क्या बोलेंगे, रेवेन्यू। बस इतना ही पॉइंट यहाँ पर हमें ध्यान रखना है। फाइन। सो यहाँ पे हमारा रेवेन्यू खत्म होता है। Coming to next is profit.
प्रॉफिट हमने पहले देखा है। प्रॉफिट का मतलब जितना भी हमें हमने सेल किया उसमें से हमें खर्चे माइनस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा प्रॉफिट। एग्जाम्पल लेंगे हम यहाँ पर, हमने सेल किया दस हज़ार का और उस पर हमने खर्चा किया, मतलब हम रॉ मटेरियल्स लेके आए, हमने लेबर को पे किया, हमने रेंट पे किया और सैलरी दी, तो ये सारे हमने खर्चे कुछ आठ हज़ार के खर्चे किए। तो sale that is revenue, sale और रेवेन्यू एक ही बात है। रेवेन्यू माइनस एक्सपेंस तो हमारा क्या आएगा, टू थाउजेंड हमारा आ जाएगा प्रॉफिट। तो यहाँ पे हम सेल नहीं लिखे, अकाउंटिंग की लैंग्वेज में इसको क्या लिखेंगे, रेवेन्यू, क्योंकि अभी हमने पढ़ा रेवेन्यू का मतलब हम हमारे गुड्स और सर्विसेज को बेच के जो पैसा कमाते हैं उसको बोलते हैं रेवेन्यू। तो revenue minus expenses is equals to profit. Loss, अगर जैसा हमने यहाँ पे दस हज़ार लिया सेल्स, आठ हज़ार लिया एक्सपेंसेस, तो हमारा आया प्रॉफिट, राइट। वहीं पर अगर मैं बोलूँ कि मेरा सेल दस हज़ार का है लेकिन मेरा खर्चा अट्ठारह हज़ार का है, मेरा खर्चा ज़्यादा है और मेरे को सेल करके कम मिला, तो वहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा, लॉस, आठ हज़ार का loss, right. Gain, profit, gain दोनों सिनोनिमस है, दोनों अलग-अलग यूज़ किए जाते हैं। प्रॉफिट का मतलब भी वही होता है, गेन का मतलब भी वही होता है। तो यहाँ पर हमारा प्रॉफिट लॉस गेन हो गया। हमने रेवेन्यू देखा, हमने एक्सपेंस देखा, रिसीट देखा और एक्सपेंडिचर देखा। Coming to next is purchases, sales, stock. इन तीनों को हम साथ में पढ़ेंगे, परचेजेस, सेल्स, स्टॉक। परचेज का मतलब कॉमन टर्म्स में, अकाउंटिंग टर्म में नहीं, कॉमन टर्म में अगर हम बात करें तो परचेज का मतलब कोई भी चीज़ को खरीदना, कुछ भी हम खरीदते हैं हम उसको क्या बोलते हैं, परचेज। लेकिन अकाउंटिंग में ऐसा नहीं होता। अकाउंटिंग में इसी चीज़ को दो में कैटेगराइज कर रखा है, देखते हैं। दो, एक बोला है परचेज और एक बोला है एक्सपेंस। परचेज और एक्सपेंस में क्या डिफरेंस है, देखो। एक्सपेंस का मतलब, एक्सपेंस का मतलब कोई भी खर्चा करना। हम हमारी लैंग्वेज में परचेज को बोलते हैं कोई भी तरीके का खरीदना, उसको परचेज। लेकिन Accounts में क्या बोला कि अगर आप अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई स्टॉक खरीद रहे हो उसको बोला जाएगा परचेज। सपोज आप पेंसिल का बिजनेस कर रहे हो, ठीक है, आपने पेंसिल का बिजनेस किया तो आप लीड खरीद रहे हो, पेंसिल जो जिससे हम लिखते हैं वो खरीद रहे हो, पेंसिल की जो कवरिंग खरीद रहे हो, कहीं बाहर से पेंसिल की कवरिंग खरीद रहे हो, तो पेंसिल को बनाने के लिए जो भी चीज़ हमें चाहिए उसको परचेज अगर कम हम करते हैं तो उसके लिए टर्म यूज़ होता है परचेज। खाली उसी चीज़ के लिए परचेज हम टर्म यूज़ करेंगे जो हम हमारे प्रोडक्ट से रिलेटेड खरीदी करते हैं, राइट। उसके अलावा हम कोई भी चीज़ परचेज करते हैं तो उसको बोला जाएगा एक्सपेंस। सपोज़ हमने आ, हमने पेंट खरीदा, हमें हमारे पूरी फैक्ट्री को पेंट करवाना है, तो पेंट के लिए परचेज वर्ड यूज़ नहीं होगा, पेंट के लिए क्या वर्ड यूज़ होगा? एक्सपेंस, कि वो हमारा खर्चा है, राइट। आ, हमने टेबल खरीदी, ऑफिस के लिए टेबल खरीदी, तो टेबल के लिए हम परचेज वर्ड यूज़ नहीं करेंगे, टेबल के लिए हम वर्ड यूज़ करेंगे एक्सपेंस, राइट। सो यहाँ पर क्या बोला गया कि परचेज हम उसी चीज़ के लिए यूज़ करेंगे जो हमारे बिजनेस का, जो हमारे प्रोडक्ट से रिलेटेड जो खर्चा होगा उसके लिए हम वर्ड यूज़ करेंगे परचेज, और बाकी चीज़ों के लिए वर्ड क्या यूज़ होगा? एक्सपेंस, राइट। एक बार मैं इसको रीड करूँगी। Many item और service are purchase in the business. All these purchase are not treated as purchase of business, they are expense of the business. A businessman does the business of goods, purchase of that good is treated as purchase in accounting year. यहाँ पर यही लिखा गया है कि a businessman does the business of good, जिस चीज़ का वो बिजनेस कर रहा है उस चीज़ को अगर वो परचेज करता है तो उसी को परचेज कहा जाएगा, बाकी सारी चीज़ को एक्सपेंस ट्रीट किया जाएगा, राइट। सेल्स, सेल्स भी क्या होगा? सपोज हम यहाँ पर आ, हम यहाँ पर, पर आ, हमारा जो बिजनेस है वो है हमारा पेंसिल का, तो हम जब इस पेंसिल को बेचेंगे उसको ही हम सेल कहेंगे जो हमारे बिजनेस से रिलेटेड है। उसके अलावा जो भी हम सेल करेंगे उसको हम रिसीट कहेंगे। जैसा कि अगेन हमारा जो बिज़नेस है, हम जो बिज़नेस कर रहे हैं वो हम पेंसिल का कर रहे हैं, तो अगर हम पेंसिल को बेचते हैं तो उसको हम कहेंगे सेल। इसके अलावा अगर हम हम सपोज़ बेचते हैं टेबल, हमने जो अभी टेबल खरीदी इससे पहले वाले एग्जांपल में अगर हम टेबल बेचते हैं तो उसको हम क्या कहेंगे? रिसीट, राइट, रिसीट या फिर इनकम। लेकिन सेल कहाँ पर वर्ड यूज़ होगा? अगर हम हमारे बिजनेस, हम हमारे प्रोडक्ट को बेचते हैं तो उसके लिए वर्ड यूज़ होगा सेल। तो परचेज एंड सेल खाली दो जगह पे यूज़ होता है, हमारे प्रोडक्ट को बेचना या हमारे प्रोडक्ट को खरीदना, right. Coming to next is stock. Stock की हम बात कर चुके हैं। हमने इस साल पूरा एक लाख पेंसिल बनाई, उसमें से अस्सी हज़ार पेंसिल हमने बेच दी, बचा कितना? बीस हज़ार। ये जो रिमेनिंग हमारे प्रोडक्ट, हमारा जो प्रोडक्ट बच जाता है उस प्रोडक्ट को कहा जाता है स्टॉक। यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया है, आप उसको भी पढ़ लेना तो और क्लियर समझ में आएगा।
Coming to next, debtors. Debtors हमने पढ़ा था। डेटर्स मतलब ऐसा जो भी कस्टमर्स, जनरली डेटर्स को ही कस्टमर कहा जाता है, ऐसे कस्टमर्स जिनसे पैसे लेने बाकी है, राइट। तो डेटर्स क्या हो गए? एसेट, क्योंकि उनसे पैसे लेने बाकी है। बिल्स रिसीवेबल, बिल्स रिसीवेबल क्या होता है? एक तीसरी चीज़ आ गई, सपोज ये है शॉप, ठीक है, ये है कस्टमर। शॉप कस्टमर को बोलता है आप मेरे टेन थाउजेंड रुपीज़ दो, आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ देने बाकी है। तो कस्टमर क्या हो गया शॉप वाले का? डेटर, राइट। कस्टमर बोलता है कि देखो भाई अभी मेरे पास दस हज़ार रुपये नहीं है, एक काम करता हूँ मैं आपको प्रॉमिस कर देता हूँ कि मैं आपको दस हज़ार रुपये तीन महीने बाद दूंगा, ठीक है। शॉप बोलता है कि अभी तुम प्रॉमिस कर दोगे, तीन महीने बाद आके बोलोगे कि मैंने तो ऐसा कोई प्रॉमिस नहीं किया। तो कस्टमर क्या बोलेगा, जो डेटर है वो क्या बोलेगा कि काम करता हूँ मैं आपको एक रिटर्न डॉक्यूमेंट बना के देता हूँ जिस पे मैं लिख दूंगा कि I promise to pay you ten thousand rupees, right. So ये जो रिटर्न डॉक्यूमेंट होता है इसको बोलते हैं बिल्स रिसीवेबल। इस रिटर्न डॉक्यूमेंट को बोलेंगे बिल्स रिसीवेबल। ये एक तरीके से चेक की तरह ही काम करता है, जो हम चेक यूज़ करते हैं उसके अंदर भी ऐसा ही होता है कि हम किसी को कैश में पेमेंट नहीं करने के बजाय हम चेक दे देते हैं और उसमें डेट लिख देते हैं कि भैया आप इस तारीख को जाके चेक, अ, निकलवा लेना, कैश निकलवा लेना, राइट। वैसे ही सेम ये एक अलग चेक जैसा ही, चेक के सिमिलर ही एक डॉक्यूमेंट है जिसको बोलते हैं bills receivable. Next receivables. Receivables, receivables का मतलब एक ऐसी अमाउंट जो एक बिजनेस वाले को मिलने वाली है। हमने देखा था दो वर्ड्स होते हैं, रिसीव्ड और रिसीवेबल। रिसीव मतलब मिल चुका है, रिसीवेबल मतलब मिलना बाकी है, राइट। देखो यहाँ पे क्या-क्या टर्म्स यूज हो सकते हैं। डेटर, डेटर मतलब कस्टमर जिससे हमें पैसे मिलेंगे, तो डेटर किसके लिए यूज हुआ? एक इंसान के लिए। बिल्स रिसीवेबल, बिल्स रिसीवेबल मतलब अगेन एक ऐसा चेक जिसको अगर हम बैंक में डालेंगे तो हमें पैसा मिल जाएगा। तो ये बिल्स रिसीवेबल किस चीज़ के लिए यूज़ हुआ? एक डॉक्यूमेंट के लिए। बहुत गंदी सी ड्राइंग बनाई है वापस से। डेटर्स किसके लिए यूज़ हुआ? एक इंसान के लिए। बिल्स रिसीवेबल किस चीज़ के लिए यूज़ हुआ? एक डॉक्यूमेंट के लिए जो डेटर बना के देता है। आउटस्टैंडिंग इनकम कोई पर्सन या डॉक्यूमेंट के लिए यूज़ नहीं होता, ये एक टर्म है। आउटस्टैंडिंग इनकम मतलब मेरे को कोई इनकम मिलनी बाकी है। सपोज मैं कहीं पे जॉब करती हूँ और हर महीने के एंड में मुझे टेन थाउज़ेंड सैलरी मिलेगी। लेकिन वहाँ के बॉस ने बोला, वहाँ के प्रिंसिपल ने बोला कि अभी हम नहीं देंगे, अगले महीने की पंद्रह तारीख को देंगे। तो मेरी वो इनकम क्या हो गई? आउटस्टैंडिंग। आउटस्टैंडिंग मतलब मिलनी बाकी है, तो वो इनकम मेरे को मिलनी बाकी है। आउटस्टैंडिंग इनकम मतलब इनकम मिलनी बाकी है। प्रीपेड एक्सपेंस, प्रीपेड का मतलब पे किया लेकिन पहले ही पे कर दिया, क्या एक्सपेंस। तो प्रीपेड एक्सपेंस मतलब एक्सपेंस पहले पे कर दिया, आउटस्टैंडिंग इनकम मुझे मतलब इनकम मिलनी बाकी है। यहाँ पे एक और वर्ड देखते हैं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। आउटस्टैंडिंग मतलब बाकी है और एक्सपेंस यानी ऐसा एक्सपेंस जो पे करना बाकी है। प्रीपेड एक्सपेंस मतलब जो पहले पे कर दिया, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस मतलब ऐसा एक्सपेंस जो पे करना बाकी है, राइट। सो यहाँ पर हमने डेटर, बिल्स रिसीवेबल और रिसीवेबल्स देखा। नेक्स्ट हम देखते हैं creditor, bills payables and payables. Creditor मतलब ऐसा पर्सन जिसे हमें पे करना बाकी है। जैसे कस्टमर के लिए शॉप वाला क्या हो गया, क्रेडिटर, राइट। अगेन हम एग्जांपल लेते हैं, यहाँ पर है क्रेडिटर, यहाँ पर है शॉप, ये है कस्टमर, राइट। तो कस्टमर को क्या, शॉप वाले को बिल पे करना, अ, पैसे पे करने बाकी है, राइट। तो शॉप वाला क्या बोलेगा कि एक काम करो, मुझे वो जो एक रिटर्न डॉक्यूमेंट आता है वो बना के दे दो, राइट। सो अब ये रिटर्न डॉक्यूमेंट कस्टमर क्या करेगा, शॉप वाले को देगा। तो अभी हमने पढ़ा था कि वो बिल्स रिसीवेबल होता है और अब मैं बोलूँगी कि वो बिल्स पेबल होता है। तो ये दो बात कैसे? कस्टमर के लिए ये जो रिटर्न डॉक्यूमेंट है वो होगा बिल्स पेबल, क्योंकि इसको पे करना बाकी है, कस्टमर को पे करना बाकी है। शॉप वाले के लिए रिटर्न डॉक्यूमेंट क्या होगा, बिल्स रिसीवेबल, क्योंकि शॉप वाले को पैसे मिलने बाकी है, रिसीव होने बाकी है, राइट। सो यहाँ पर हम अगर पूरा इसको समरी करें शॉप और कस्टमर को, तो यहाँ पर इसके लिए क्या होता है, बिल्स रिसीवेबल। कस्टमर के लिए वही डॉक्यूमेंट क्या हो जाएगा, same document bills payable. Customer ये शॉप वाले को क्या बोलेगा, क्रेडिटर, और शॉप वाला कस्टमर को क्या बोलेगा, डेटर, राइट। सो मैं चाहूँगी कि एक बार आप ये सारी चीज़ लिखो और उनका कनेक्शन बनाओ। यहाँ पे अगेन हमने चार चीज़ें देखी, debtor, creditor, bills receivable, bills payable. Debtor मतलब जिससे पैसे मिलने बाकी है, तो डेटर क्या बोलता है, एक काम करो, लो बिल्स रिसीवेबल।
राइट। तो शॉप वाले को बिल्स रिसीवेबल मिलेगा क्योंकि उसको पैसे मिलने बाकी है, रिसीव होने बाकी है। और जो कस्टमर है उसके लिए वो ही सेम डॉक्यूमेंट बिल्स पेबल होगा क्योंकि उसको वो पैसे पे करने बाकी है, राइट। पेबल्स में भी यहाँ पर कुछ दे रखा है, क्रेडिटर हमने देख लिया क्रेडिटर कौन होता है, एक इंसान होता है। बिल्स पेबल क्या होगा, डॉक्यूमेंट, जो कि क्रेडिटर के लिए वो डॉक्यूमेंट होता है। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस मतलब ऐसे एक्सपेंस जो पे करने बाकी है। इनकम रिसीव्ड इन एडवांस मतलब ऐसी इनकम जो हमें पहले ही मिल चुकी है, ऐसी इनकम जो हमें पहले ही मिल चुकी है। अगर हम इसको थोड़ा सा ऑब्जर्व करें तो हमारे, हमें क्या दिखेगा यहाँ पर, ये जो चारों चीज़ें हैं वो एक फर्म के लिए एसेट है। डेटर पैसे मिलने बाकी है, बिल्स रिसीवेबल मतलब ऐसा डॉक्यूमेंट जिसको मैं बैंक में दूंगी तो मेरे को पैसे मिल जाएंगे, तो ये भी मेरे लिए एसेट हुआ। उसके बाद आउटस्टैंडिंग इनकम मतलब मेरी इनकम ड्यू हो गई लेकिन मुझे मिलनी बाकी है, है ना। मेरी इनकम तीस तारीख को ड्यू हो गई लेकिन मुझे अभी तक मिली नहीं, लेकिन फ्यूचर में मुझे मिलेगी, तो ये भी मेरे लिए एसेट हुआ। प्रीपेड एक्सपेंस मतलब मैंने एक्सपेंस को पहले ही पे कर दिया, तो ये मेरे लिए फ़ायदा हो गया, तो ये भी मेरे लिए एसेट है। तो ये जो चारों चीज़ें हैं वो हमारे लिए एसेट है, लर्न करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ऐसे ही खुद से सोचो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, आपके दिमाग में क्या आता है, ऐसे एक्सपेंस जो पे करने बाकी है, यानी सर पे भार है, पे करना बाकी है, तो वो हो गया हमारे लिए liability. Prepaid expense, prepaid expense मतलब पहले ही पे कर दिया, अब हम फ्री है, यानी वो हो गया हमारे लिए एसेट। बिल्स रिसीवेबल, रिसीवेबल मतलब मुझे पैसा मिलना बाकी है, अगेन वो हमारे लिए हो गया एसेट। तो ये बहुत ही इजी सी चीज़ है, कोई यहाँ पर रटने की ज़रूरत नहीं है, हमें खाली इन चीज़ों को समझना है और ये हमारे लिए उतना ही ईजी हो जाएगा। तो आज के लिए हम यहीं तक रखेंगे up to payables. Next video में हम स्टार्ट करेंगे with the cost, voucher and so on.